रामायम की कथा तो सभी ने सुनी या पढ़ी होग, जिसमें श्री राम और माता सीता के जीवन से जुड़े पहलूओं को दिखाया गया है. उन्हीं में से एक कहानी में बताया गया है कि कैसे मर्यादा पुरुशोतम राम अपनी पतनी सीता को एक धोबी की बातों में आकर अयोध्या छोड़कर जाने को कह दिया था. लेकिन क्या आपको पता है कि वो धोबी के रूप में जन्मा एक पक्षी था, जिसके श्राब की वजहे से ही माता सीता को वन में भटकना पड़ा. दोस्तों आज हम आपको बताएंगे कि देवी सीता को किस पाप की सजा मिली थी जो उन्हें बन-बन भटकना पड़ा. दोस्तों अगर जानना चाहते हैं कि वह पक्षी कौन था जिसके श्राब की वजहे से सीता जी को बन में भटकना पड़ा तो इस वीडियो के अंत तक बने रहें और ऐसे ही स्पेशल वीडियो देखने के लिए जुड़े हमारे चैनल सत्यार्थी पर. मित्रों धर्ती की कोख से जन्मी थी सीता और मिथिला नगरी में राजा जनक राज करते थे. एक बार यग्य के लिए वो जमीन जोत रहे थे. उसी समय वहाँ से एक छोटी कन्या निकलती है. इस सुन्दर कन्या को देख कर राजा को बहुत खुशी हुई. उन्होंने उस कन्या को अपनी पुत्री बना लिया और उसका नाम सीता रखा. एक दिन सीता अपनी सहेलियों के साथ बगीचे में खेल रही थी. वहाँ उन्हें एक तोटे का जोड़ा दिखाई दिया. जो बहुत ही खुबसूरत था. वे दोनों पक्षी एक परवत की चोटी पर बैठ कर बाते कर रहे थे. प्रित्वी पर श्री राम नाम से विख्यात एक बड़े सुन्दर राजा होंगे. उनकी महारानी का नाम सीता होगा. श्री राम सीता के साथ कई वर्षों तक राज्य करेंगे. तोटे की ऐसी बाते सुनकर सीता ने सोचा कि ये दोनों तो मेरे ही बारे में बाते कर रहे हैं इन्हें पकड़कर मैं इनसे अपने जीवन से जुड़ी सारी बाते पूछ सकती हूँ इसलिए उन्होंने अपनी सहेलियों से उन दोनों पक्षियों को पकड़कर लाने को कहा उनकी सहेलिया उस परवत पर गई और दोनों पक्षियों को पकड़कर ले आई माता सीता उन पक्षियों से कहती हैं कि तुम दोनों बहुत सुन्दर हो, डरो नहीं मैं तुम्हें कोई नुकसान नहीं पहुचाऊंगी तुम बस मुझे ये बताओ कि तुम कौन हो और कहां से आये हो राम कौन है और सीता कौन है तुम्हें उनके बारे में कैसे पता है महर्शी ने रामायन नाम का एक ग्रंथ लिखा है जिसका पाथ उन्होंने अपने शिश्यों को भी कराया है उन पक्षियों ने सीता को ये भी बताया कि इस ग्रंथ में महर्शी वालमीकी ने बताया है कि महर्शी श्रिंग रिशी के द्वारा किये गए पुत्रिष्टी यग्य से प्रसन्न होकर भगवान विश्नुराम, लक्ष्मन, भरत और शत्रुग्न ये चार मानव शरीर धारण कर प्रित्वी पर जन्म लेंगे बड़े होने पर श्री राम महर्शी विश्वामित्र और अपने छोटे भाई लक्ष्मन के साथ हाथ में धनुष लिए मिथिला आएंगे और शिव जी के धनुष को तोड़ कर सीता से विवाह करेंगे फिर उस पक्षी के जोड़े ने कहा है सुन्दरी हमने तुम्हें सब कुछ बता दिया अब हमें छोड़ दो हम जाना चाहते हैं पक्षियों की बाते सुनकर माता सीता के मन में और भी बाते जानने की इच्छा हुई उन्होंने उन दोनों से पूछा की राम कहा होंगे वे किसके पुत्र हैं कैसे वो मिठिला आकर जानकी से विवाह करेंगे नर्तोता बोला की श्री रामचंदर का मुख कमल के समान सुन्दर नेत्र बड़े बड़े और खिले हुए पतली भुजाये घुटनों तक गला शंक के समान होगा मैं उनका क्या वर्णन करूं जिनके गुनों का बखान सौमुख वाला भी नहीं कर सकता दोनों पक्षी कहते हैं कि जानकी देवी धन्य है जो जल्द ही रगुनात जी की पत्नी बनकर उनके साथ कई वर्ष तक राज करेंगी लेकिन तुम कौन हो पक्षियों की बाते सुनकर सीता ने कहा कि जिसे तुम लोग जानकी कह रहे हो वो मैं ही हूँ माता सीता तोते से कहती हैं कि मैं तुम दोनों को तब छोड़ूंगी जब श्री राम यहां आकर मुझसे विवाह करेंगे तब तक तुम दोनों अराम से मेरे घर में रह सकते हो ये सुनकर मादा तोता जानकी से कहती है कि हम वन के पक्षी हैं, हमें घर में सुख नहीं मिलेगा मैं गर्भवती हूँ, मुझे जाने दो, मैं अपने स्थान पर जाकर बच्चे पैदा करूँगी आप चाहें तो उसके बाद फिर से यहां आ जाऊंगी उसके कहने पर भी सीता जी ने उसे नहीं छोड़ा तब उसके पती यानी नर्तोते ने कहा, सीता मेरी पत्नी को छोड़ दो, वो गर्भवती है जब ये बच्चों को जन्म दे देगी, तब उसे लेकर मैं फिर तुम्हारे पास आ जाऊंगा तब माता सीता ने कहा, तुम आराम से जा सकते हो, लेकिन ये मुझे बहुत पसंद है तुम घबराओ नहीं, मैं इसकी अच्छे से देखभाल करूँगी जब सीता ने उस मादा तोते को छोड़ने से मना कर दिया, तब वो पक्षी दुखी हो गया पक्षी दुबारा सीता जी से निवेदन करता है, कि मैं अपनी पत्नी के बिना जिन्दा नहीं रह सकता इसलिए इसे छोड़ दो, माता सीता तुम बहुत अच्छी हो, मेरी प्रार्थना मान लो इस तरह उसने बहुत समझाया, लेकिन सीता ने उसकी पत्नी को नहीं छोड़ा तब मादा पक्षी ने क्रोध में सीता को श्राप दे दिया, कि जिस प्रकार तुम मुझे इस समय अपने पती से अलग कर रही है वैसे ही तुझे भी स्वय गर्भवती की अवस्था में श्री राम से अलग होना पड़ेगा कुछ दिन बाद पती से बिछडने के दुख में मादा पक्षी के प्रान निकल गए पत्नी की मौत हो जाने पर नर पक्षी दुखी हो गया फिर वो सीता जी से बोला कि मैं मनुश्यों से भरी श्री राम की नगरी अयोध्या में जन्म लूँगा मेरे ही कारण तुम्हें पती के वियोग का दुख भोगना पड़ेगा ये कहकर वो वहां से उर जाता है कुछ साल बाद उसका जन्म अयोध्या में धोबी के घर होता है उस धोबी के कारण ही सीता जी का अपमान होता है और जब माता सीता गर्भवती होती हैं तो उन्हें भी पती से दूरवन में रहना पड़ता है मित्रों आपने अक्सर लोगों को कहते सुना होगा कि हमें हमारे कर्मों का फल यहीं मिलता है कर्म के फल से कोई नहीं बच सकता फिर चाहे वो भगवान राम हो या सीता सभी को अपने कर्मों का फल भोगना पड़ता है तो मित्रों आज के लिए बस इतना ही फिर मुलाकात होगी एक नए और ताजा एपिसोड में तब तक के लिए नमस्कार